इमेजिन करिए कि आप हिमालय की सबसे खतरनाक जगह पर अपनी जान दांव पर लगा रहे हैं, वो भी सिर्फ अपने फ़र्ज़ के लिए। आज हम आपको मिलवाएंगे Zampa से, एक तिब्बतन ओरिजिन जिन्होंने भारत की एक फ़ौज को ज्वाइन किया। तो Zampa की कहानी शुरू होती है 1970s में। वो अपने परिवार के साथ Tibet में थे जब उन्हें Tibet को छोड़ना पड़ा और वो भारत की तरफ आए। उनके माँ-बाप हमेशा से उन्हें आर्मी ज्वाइन करने से रोका करते थे, लेकिन Zampa के दिल में कुछ और ही था। 19 साल की उम्र में Zampa ने चुपके से भारत की एक फ़ौज को ज्वाइन किया और उनका मकसद था अपने नए देश की रक्षा करना और थोड़ा सा अपने पुराने देश के लिए भी लड़ना। 1988 में Zampa को Ladakh में पोस्ट किया गया, जो दुनिया के सबसे ठंडे और कठिन इलाकों में गिना जाता है। एक दिन एक रूटीन मिशन के दौरान एक बड़ी मुसीबत आई। उनके ही एक सैनिक रिंजिन बर्फ़ के एक दरार में गिर गए, 300 फीट नीचे। उनको बचाने की काफ़ी कोशिश की गई, पर सब जो है असफल रहे। तब बुलाया गया था Zampa को। तो Zampa ने बिना कुछ सोचे अपने आप को नीचे उतार लिया। नीचे पहुंचकर उन्होंने देखा कि रिंजिन की लाश बर्फ़ में जम चुकी थी। Zampa ने बहुत कोशिश की, पर रस्सी बर्फ़ के एक टुकड़े में अटक गई। थकान और ठंड की वजह से Zampa भी बेहोश होने ही वाले थे, पर उन्होंने हिम्मत नहीं हारी। रस्सी को छुड़ाकर वो ऊपर आए और रिंजिन को लेकिन बचा नहीं पाए। इस बहादुरी के लिए Zampa को Shaurya Chakra से सम्मानित किया गया, लेकिन Zampa के लिए अपने साथी को बचाना मेडल से बढ़कर था और ये उनका फ़र्ज़ था।